नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. सूर्य के सबसे निकटतम जो ग्रह हैं वो बुध हैं और इनका हमारे जीवन में बहुत गहरा प्रभाव भी पड़ता है। वैसे तो माना जाता है कि चंद्रमा के पुत्र हैं बुध और ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जन्म के समय मौजूद नक्षत्र ग्रहों की स्थिति और गोचर पर आधारित ही आपकी जन्म कुंडली बनती है और उसी के अनुसार जीवन भी चलता है। अब कुंडली में नौ ग्रहों की स्थिति अच्छी हो तो अच्छा फल मिलता है और अगर ग्रहों की स्थिति गड़बड़ हो जाए तो अशुभ फल मिलता है। लेकिन दूसरी तरफ बुधवार के दिन अगर छोटा सा प्रयोग किए जाए तो कुंडली के तमाम अशुभ प्रभावों से मुक्ति मिलती है और आपको जॉब पाने में आसानी होती है, आपका व्यापार अच्छा चलता है, आपके जीवन में खुशियाँ बढ़ती है। वैसे बुध के कष्ट को कम करने के लिए, नौकरी की समस्या को दूर करने के लिए, वाणी के तेज को बढ़ाने के लिए, अशुभ जो चीज़ें हैं उसको घटाने के लिए और उसको बल देने के लिए गणेश जी की ही आराधना करनी चाहिए। लेकिन गणेश जी की आराधना के साथ आपको बल भी प्राप्त करना होगा। अब इसके लिए एक छोटा सा प्रयोग करें। क्या करेंगे आप? वैसे तो बुधवार के दिन ये उपाय करें, नहीं तो आप किसी भी दिन कर सकते हैं। आप एक मुट्ठी हरा मूंग ले लें। हरा मूंग वही जो आपके घर में खाने में यूज होता है, दाल नहीं लेना है, बिल्कुल साबुत मूंग। अब इसको आप लेकर आप कुछ देर हाथ में रखें, एक दो मिनट। ओम बुम बुधाय नमः, ओम बुम बुधाय नमः जप करें कम से कम पाँच बार, ग्यारह बार। अपने सर से सात बार इसको उल्टा वार लें। अब अपने ही हाथ से, बाएं हाथ में लेके, अब इसको आप किसी भी जगह चिड़िया को, जहाँ भी चिड़िया आती है, कबूतर है, तोता है, जो भी पंछी है, झुंड है, वहाँ पर आप डाल दें। अगर कहीं भी जगह ना मिले तो किसी भी पवित्र जो वृक्ष होता है, किसी भी वृक्ष के नीचे रख दें तो चिड़िया खा लेगा। तो इससे क्या होता है, आपकी मानसिक शांति आपको मिलेगी और पशु पक्षी जैसे ही मूंग को खाएंगे, बुध ग्रह से होने वाली परेशानी दूर होगी, जॉब पाने में आसानी होगी। वैसे तो मूंग का एक विशेष प्रयोग भी किया जाता है। क्या करेंगे, देखिए, ज़्यादा परेशानी हो तो थोड़ा सा मूंग हरे कपड़े में लेकर, याद रखिए, हरा मूंग हरे कपड़े में लेकर अपने घर से निकलिए। आप अपने सर से तीन बार या सात बार उल्टा वार लें। अब इस मूंग को पोटली की तरह बन जाएगा तो आप बुध की विशेष कृपा पाने के लिए आप इसको अपने सर से उल्टा वार कर किसी पास के मंदिर के सीढ़ी पर या कहीं पर रख दें या किसी नदी सरोवर में डाल दें। इससे भी आपको बुध संबंधी परेशानियों से मुक्ति मिलती है और नौकरी पाने में आसानी होती है।
तो मूंग है बड़े काम का, आप चाहें तो मूंग के लड्डू गणेश जी को भोग लगाकर आप खुद भी खाइए और दान भी कीजिए, धन योग बनेगा। तो फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। एक छोटा सा प्रयोग मूंग का आपके बुध ग्रह को मजबूत करेगा और जो दोष है उसको समाप्त करेगा। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव, धन्यवाद।